हेलो फ्रेंड आप सभी को आने वाले धंते रच की हार्दिक सुभकाबना फ्रेंड धंते रच में खरदारी करना बहुत ही सुभ माना जाता है कुछ लोंग इस दिन सोना चांदी बरतन और कुछ लोंग अपनी असक्ता की चीज़ खरीदते हैं लेकिन क्या आपको पता है कि इस दिन कौड़ी खरीदना भी बहुत ही सुभ माना जाता है धंते रच के दिन कौड़ी घर में लाना बहुत ही सुभ होता है तो चलिए जानते हैं धंतेरस के दिन कौड़ी खरीदना भी अत्यन सुम माना जाता है माता लचमे को कौड़ी अतिब्रे है कहते हैं जिस घर में कौड़ी खरीदना भी नहीं होती है धंतेरस के दिन कौड़ी खरीद कर घर में जरूर लाए और उसकी पूजा करे और पूजा के बाद उसे एक लाल कपड़े में बांद कर उसे घर की तिजोरी में रग दे आपके घर में हमेशा धंकी बरता होती रहेगी और आपको धंकी गमी कभी भी महसूस नहीं होगे इसलिए धन्तेरस के दिन कोडिया जरूर खर दे फ्रेंड धन्तेरस के दिन आप भी अपने घर में कोडिया खरीद कर जरूर लाइए और मातारानी के केपा अपने घर में भी पाईए ओके फ्रेंड्स, आप सबी को आने वाला ये धन्तेरस का दोहर बहुत बहुत मुबारक हो, जै माताती इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स, फैंबली, मेंबर, रिलेटिव के साथ सेर भी कर सकते हो ओके फ्रेंड्स, थेक्ष्ट वाचिए में वीडियो, बाई बाई ठीकेर